नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Ajay Choudhary, आज आपके सामने फिर से एक नए वीडियो के साथ। और आज मैं आपसे बात करने वाला हूं कि NET के एग्ज़ाम को इजीली कैसे क्रैक किया जाए। NET प्लस Jrf, ना केवल हमें NET Clear करनी है बल्कि हमें उसके साथ ही Jrf को भी Clear करना है। देखिए, मैं ये चीज़ें इतने दावे के साथ इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैंने खुद ने चार बार Net JRF UGC का Clear किया है। इसलिए कुछ ऐसी बातें मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ जो मैंने अपनाई थी और उसका फल भी मुझे मिला कि मेरा चार बार Net JRF Clear हुआ। तो आज मैं कुछ वही बातें आपके साथ शेयर कर रहा हूँ और अगर आप इस पूरे वीडियो को ध्यान से सुनते हैं तो निश्चित रूप से आपको फ़ायदा होगा, बशर्ते आप उनको सुन के अप्लाई भी करें। सिर्फ सुनने से कुछ नहीं होगा, आपको उनको अप्लाई भी करना पड़ेगा। तो देखिए, आइए आज हम बात करते हैं। देखिए, आप सभी जानते हैं कि यूजीसी का जो सिलेबस है, सीबीएसई NET अभी करवा रही है, इसमें पैटर्न आप जानते हैं 5 नवंबर को एग्ज़ाम है, दो महीने बचे हैं और दो महीने के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा कैसे नंबर या मार्क्स लाए जाएं। आप जानते हैं तीन पेपर होंगे, फर्स्ट पेपर, सेकंड और थर्ड, ये तीन पेपर हैं। पहला पेपर 100 नंबर का है जो सबके लिए समान रूप से ये कंपलसरी है। इसमें 50 क्वेश्चन आएंगे। इसकी 10 यूनिट जो है उनके बारे में मैंने NET का इससे पहला वीडियो बनाया था कि फर्स्ट पेपर की तैयारी कैसे करें, उसके बारे में मैं आपको बता चुका हूं। उसके बाद में सेकंड और थर्ड पेपर 100 मार्क्स और 150 मार्क्स का। फर्स्ट और सेकंड पेपर में 50-50 क्वेश्चन आएंगे और तीसरे पेपर में 75 क्वेश्चन आएंगे। पहले पेपर में सवा घंटा, दूसरे पेपर में भी सवा घंटा और तीसरे पेपर में भी आपको ढाई घंटे का समय मिलेगा। समय की कोई कमी नहीं है। फर्स्ट और सेकंड के अंदर आपको थोड़ी स्पीड रखनी पड़ेगी। फर्स्ट और सेकंड में भी फर्स्ट पेपर में थोड़ी ज़्यादा, बाकी जो थर्ड पेपर है उसमें आपके पास में इतना समय होता है, इतना समय होता है कि 75 क्वेश्चन की जगह अगर ये 150 क्वेश्चन भी देते तो भी हम उनको इजीली कर रहे थे, इतना समय मिलता है। तो आइए बात करते हैं। सबसे पहले है कि फर्स्ट पेपर के लिए क्या करें। तो देखिए, फर्स्ट पेपर में आपको कम से कम पैंसठ सत्तर नंबर तो 100 में से लाने ही पड़ेंगे। अगर इससे कम मार्क्स आते हैं तो फिर वो डिपेंड मार, जो मार्क्स रहते हैं कट ऑफ के, उस पर डिपेंड हो जाता है कि क्या पता हो भी जाए और क्या पता ना भी हो। इस वजह से मैं एक सेफ जोन लेकर के चल रहा हूं कि कम से कम पैंसठ सत्तर नंबर तो आपको लाने ही पड़ेंगे। इसके लिए मैंने क्या किया था, देखिए, प्रतियोगिता साहित्य और उपकार, ये गाइड थी उसमें मेरे पास, ये मैं लेकर के आया था और ये मैंने अच्छे से रीड की थी। प्लस प्रतियोगिता साहित्य में सबसे अच्छी बात ये थी कि उसके पीछे जो क्वेश्चन दे रखे थे तो देखिए उसकी विशेषता ये थी कि पीछे उसके उन्होंने पिछले सालों के क्वेश्चन दे रखे थे, plus model paper, practice set, इस तरह के कम से कम सौ सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन थे। उन क्वेश्चन को सोल्व करना बहुत ज़रूरी है। प्लस इसके अलावा मेरे पास एक्स्ट्रा कुछ अच्छे नोट्स भी थे जिनका मैंने प्रयोग किया। तो मैं वो चीज़ें आपके सामने लेके आऊँगा, जैसा कि आपने पिछले वीडियोस में रुझान दिया कि बिल्कुल आपको वीडियो चाहिए तो मैं वीडियो भी उपलब्ध आपको करवाऊंगा। दो महीने का समय है और जम के तैयारी कीजिएगा, Net Jrf बहुत आसानी से Clear होगा। फिर ये कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो छः परसेंट पास करेंगे, पंद्रह परसेंट निकालेंगे, छः परसेंट Jrf निकालेंगे, वो चीज़ें हमें नहीं देखनी है। जम के तैयारी करेंगे, वो चाहे दो परसेंट भी पास करेंगे तो हमारा Jrf में नंबर आएगा उसमें। तो पहले पेपर में आपको ये चीज़ें देखनी है। प्लस यूजीसी की साइट पे पिछले सालों के पेपर इन्होंने दे रखे हैं, आपको वो निश्चित रूप से देखने हैं, कम से कम पिछले पाँच सालों के फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पेपर, इन तीनों के पेपर आपका जो भी ऑप्शनल सब्जेक्ट हो, चाहे पॉलिटिकल साइंस हो, जियोग्राफी हो, दर्शन शास्त्र हो, सोशोलॉजी हो, साइकोलॉजी हो, पिछले सालों के यूजीसी के पेपर जो भी सीबीएसई NET करवा रही है, आपको जरूर देखने हैं और बार बार देखने हैं। जितनी बार देख सकते हैं उतनी बार देखिएगा और उतनी बार उनको सोल्व कीजिएगा। अब उसके बाद में हम बात करते हैं कि सेकंड पेपर और थर्ड पेपर, इनकी तैयारी कैसे की जाए। तो देखिए ये ऑप्शनल सब्जेक्ट का पेपर होता है और ऑप्शनल सब्जेक्ट की तैयारी के लिए हमें NET का जो सिलेबस है वो कम से कम पांच बार आपके सब्जेक्ट का जो भी सिलेबस है NET का, उसे कम से कम पांच बार आपको रीड आउट करना है, अपनी आंखों से उसको बहुत अच्छे से निकालना है। उसके बाद आपके बीए और एमए की बुक्स वो आपको देखनी है कि जो जो टॉपिक आपकी इन बुक्स में उपलब्ध थे, क्योंकि बीए और एमए की बुक्स तो आपने पढ़ी होगी, वो पढ़ के ही हमने एमए Clear किया है। उसके अंदर आपको वो देखना है कि कौन सा टॉपिक उन बुक्स में है और वहां से उन टॉपिक को रीड आउट करना है और बहुत अच्छे से पढ़ना है। उसके बाद में मार्केट से कोई भी एक गाइड, बहुत सी गाइड उपलब्ध है, यूनिक है, अरिहंत की भी आती है, अरिहंत है, यूनिक गाइड है, प्रतियोगिता साहित्य है, उपकार है। आपको जो भी इनमें बेटर लगे आपके टॉपिक वाइज, आपके सिलेबस वाइज, एक गाइड कोई सी भी आपको मार्केट से परचेज करनी है, क्योंकि वो जो गाइड है वो सिलेबस के अकॉर्डिंग ही होती है और इसलिए थोड़ा सा आसान हो जाता है। लेकिन उसको ला के रखें पहले अपनी ग्रेजुएशन की और मास्टर डिग्री की, उन बुक्स में से भी उन टॉपिक को एक बार जरूर देखें आप। प्लस मार्केट से कोई भी NET की एक गाइड, पिछले सालों की जो क्वेश्चन पेपर है वो मैं आपको बता चुका हूं, वो मस्ट है, इसमें सबसे मस्ट है, जिसमें कोई छूट नहीं है, वो आपको पढ़ने ही है।
अब इसके साथ में देखिएगा कि दिन का, डेली का हमारी क्या दिनचर्या होनी चाहिए कि हम इसको इजीली कवर अप कर सकें। तो देखिए, आपको फर्स्ट पेपर को कम से कम दो से तीन घंटा डेली देना पड़ेगा। ये मान के चलिए आप, इससे कम से काम नहीं चलेगा। दो से तीन घंटा आप फर्स्ट पेपर को देंगे। जो भी इसके कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं जो मुझे लगेंगे कि हाँ ये मुझे आपको वीडियो बना के देने चाहिए, वो मैं आपके सामने पेश करूंगा। सेकंड और थर्ड पेपर है, इनको कम से कम, उसके बाद में जो सेकंड और थर्ड पेपर है तो कम से कम पाँच छः घंटे आपको इनको देने पड़ेंगे। जो विद्यार्थी फर्स्ट ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं आरपीएससी की, उनके लिए कोई ज़्यादा इसमें मुश्किल नहीं आएगी, क्योंकि एक बार फर्स्ट ग्रेड की तो आप तैयारी कर ही रहे हैं, एग्जाम दे ही रहे हैं, तो इसके साथ में एक बार NET वाला सिलेबस है उसको भी आंखों से निकाल लीजिए। इसमें भी मास्टर डिग्री मांगता है फर्स्ट ग्रेड में, वहाँ भी मास्टर डिग्री मांगता है NET में भी। तो जब चीज़ सेम है तो क्यों ना उसका फ़ायदा उठाया जाए। ऐसे मौके बार बार नहीं आते, क्योंकि ये 99.99 संभावना है कि अगली बार से NET का पेपर साल में एक बार ही होगा। पहले दो बार होता था, अब इसकी पूरी पॉसिबिलिटी है कि ये पेपर एक बार ही होगा, तो इसलिए ऐसा अवसर बार बार नहीं मिलेगा। इसके अलावा सब्जेक्ट के अंदर भी कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक हैं, उनके वीडियो भी मैं आपके सामने पेश करूंगा, चाहे वो जियोग्राफी हो चाहे हिस्ट्री हो। कुछ स्पेशल टॉपिक में अगर आपको लगता है कि ये टॉपिक कोई समझने में समस्या है या आपको लगता है कि इसके बारे में कुछ जानकारी चाहिए, पॉलिटिकल साइंस है, हिस्ट्री है, कोई सा भी सब्जेक्ट हो आप कमेंट कीजिएगा, मैं उसके बारे में वीडियो आपको बना के अपलोड कर दूंगा। तो ये थी मेन मेन चीज़ें कि कैसे 5 Nov 2017 का UGC NET JRF का एग्जाम है और कैसे वो हमें निकालना है। मेरा वादा है आपसे, जो चीज़ें मैंने आपको बताई है अगर आप उनको अच्छे से करते हैं और फॉलो भी करते हैं, ना केवल सुनना है बल्कि उनको फॉलो भी करना है, आपकी hundred one percent NET clear हो जाएगी प्लस Jrf। क्या चीज़ें करनी है मैं एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ। पिछले सालों के यूजीसी के जो आए हुए क्वेश्चन पेपर हैं पाँच छः साल के, वो सारे आपको आंखों से निकालने हैं और बहुत बार सोल्व करने हैं, आपको बार बार सोल्व करने हैं पेपर, एक बार सोल्व करके और उनको छोड़ना नहीं है। दूसरा, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पेपर, इन तीनों का जो सिलेबस है कम से कम पाँच पाँच बार आपको सारा सिलेबस कवर अप करना है। सेकंड और थर्ड पेपर में क्या करना है, ग्रेजुएशन और एमए की जो बुक्स हैं उनमें खैर NET का सारा सिलेबस नहीं मिलता है, तो आपको जो टॉपिक उसमें है वो तो आपको देखने हैं उनमें से, प्लस कोई भी एक गाइड, एक गाइड कोई सी भी आपको मार्केट से परचेज करनी है। मैं आपको चार पांच नाम बता चुका हूं जो कि मेरे ध्यान में है। बाकी इसके अलावा अगर कोई और गाइड भी, स्पेशली कोई मास्टर है, कोई टीचर है जिनकी कोई आती है और आपको लगता है कि हाँ इसकी जानकारी है आपको, तो आप वो गाइड भी खरीद सकते हैं, जो आपको अच्छा लगे आप उसमें खरीद के हैं।
इतनी चीज़ें अगर आप फॉलो करते हैं तो फिर कोई कारण नहीं बचता है कि यूजीसी का Net JRF Clear ना हो। आने वाले समय में कॉलेज लेक्चरर की पूरे भारतवर्ष में बहुत सी वैकेंसीज आने वाली है। हर कॉलेज में, जो यूनिवर्सिटी में, हर स्टेट में, यूपी, बिहार, पंजाब, हरियाणा, इतनी जॉब निकलती है लेक्चरर के लिए। तो अगर Net Clear होगा तो आप पूरे भारत में कहीं भी जाकर के Net का एग्ज़ाम दे सकते हैं। ये इसमें सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है, तो इसको ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा अगर आपकी कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी अगर आपकी क्वेरी हो तो आप मेरे से पूछ सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि मैं उसका समाधान आपके सामने कर सकूं। तो ये थी कुछ महत्वपूर्ण बातें और आज के वीडियो में इतना ही। महत्वपूर्ण टॉपिक मैं आपके सामने लेके आता रहूँगा, आप लगातार देखते रहिएगा। जिन्होंने हमारा चैनल Subscribe नहीं किया वो Subscribe जरूर करें और पास के बेल आइकन पर भी क्लिक जरूर करें।